हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे लिए बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज मेरी फ्रेंड ने कंप्लीट कर लिए हैं अपने वन के सब्सक्राइबर्स अपने चैनल kalpna creative corner पे। तो सबसे पहले तो उसे बहुत ज़्यादा मुबारकबाद और आप सबका thank you.
हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका हमारे चैनल HrithviBahal and Mumma Rocks में और मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त मीनाक्षी। आज के व्लॉग में दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपने बचपन की या ऐसी कुछ तस्वीरें जो मेरे दिल के बहुत करीब हैं, क्योंकि जैसे आप सबको पता ही है आजकल मैं मायके में आई हुई हूँ, कुछ हेल्थ इश्यूज़ हैं मुझे और पापा को कुछ हेल्थ इश्यूज़ हो गए थे तो उन्हें जाना पड़ा। तो इसलिए आजकल मैं जो है वो घर की आ, कह सकते हैं कि गार्डियन बनी हुई हूँ, केयर टेकर बनी हुई हूँ। तो माँ बाप के बिना मायके में रहना बहुत मुश्किल होता है। बस उन्हीं पलों को थोड़ा सा मैंने एंटरटेन करने के लिए जो मम्मी पापा के बिना मैं घर में रह रही हूँ, और होता है ना कि बार बार ध्यान जाता है कि मम्मी को आवाज़ लगाएं या पापा को लगाएं, ऐसा कुछ होता है। तो उसी बीच मैंने कुछ फ़ोटोग्राफ्स मेरे बचपन की निकाल ली जो मुझे मिली, सारी तो नहीं मिल पाई लेकिन जो मुझे मिली मैंने वो निकाल ली। और आज आपके साथ मैं कुछ वही तस्वीरें, वही यादें जो हैं वो शेयर करने वाली हूँ। उम्मीद है आपको आज का ब्लॉग भी उसी तरह से पसंद आएगा जिस तरह से आप मेरे पहले ब्लॉग्स को इतना सारा प्यार दे रहे हैं। और ब्लॉग शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरे ब्लॉग्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं और देखते रहें हमारी जो है वीडियोस। ये क्लिप जो है फ्रेंड्स वो सैटरडे का है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये दोपहर का लंच टाइम का था जो सैटरडे को मेरा व्लॉग आया था, बिकॉज़ उसमें मैंने आपके साथ हल्की फुल्की अपनी शॉपिंग जो है वो शेयर की थी, तो ये सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर नहीं की थी। तो बस यही छुटपुट सी वीडियोज़ जो है मैंने कैप्चर करके रखी हुई हैं जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। लंच मैंने सिंपल ही बनाया था क्योंकि मेडिसिन डॉक्टर ने चेंज करके दी थी, तो थोड़ा वो आ, कह सकते हो कि मुझे शायद सूट नहीं करी, पता नहीं क्या हुआ, बॉडी एक बहुत ज़्यादा हुई और उसी बॉडी एक को लेते हुए होता है ना कि मेंटली भी हम लोग डिप्रेस हो जाते हैं। तो बस इसी बीच मैंने क्या किया, सोचा कुछ लंच हल्का फुल्का बनाऊं, लेकिन दाल वगैरह खाने का दिल नहीं था, तो ये बेसन की पकौड़ियाँ मार्केट में पैकेट मिलता है वो घर पे पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो इसको बना लेती हूँ दो आलू डाल के, क्योंकि हरिथवी को भी ऐसी चीज़ें दाल से ज़्यादा पसंद होती हैं। और कई बार होता है ना कि टेस्ट दाल खा खा के भी बंदा बोर हो जाता है, तो मैंने सोचा चलो फटाफट से मैं ये बना लेती हूँ। लेकिन आपको सच्ची में बताऊँ तो मेरी एनर्जी जो है वो इतनी लो हो चुकी थी कि जिस काम को मुझे सिर्फ 10 मिनट लग सकते थे उसको मैंने आधा घंटा या 40 मिनट से भी ज़्यादा लगा दिए, और मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं किचन में सुबह से हूँ।
बॉडी पहले तो मैं आप सबका बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ। Thank you आप सबको बहुत प्यार, आपने मुझे इतना प्यार दिया और इतनी अच्छी अच्छी बेस्ट विशेज़ दी मेरे ठीक होने को लेके और पापा के लिए जो आपने विशेज़ दी वो तो है ही अनमोल। उसके लिए तो मैं आपका धन्यवाद भी किस मुँह से करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा। किस तरह से आपने मुझे प्यार दिया, संभाला, मुझे हिम्मत दी। Thank you very much guys. आप मेरी प्यारी प्यारी सी एक ऐसी फैमिली हो जिसे मैंने कभी चाहे सामने से नहीं देखा है, पर्सनली नहीं देखा है, पर्सनली बैठ के बातें नहीं की हैं, इन टच में नहीं हूँ, लेकिन जिस तरह से आप लोगों ने मेरी हिम्मत बंधाई, मुझे इतना ज़्यादा पेशेंस रखने को बोला, इतनी अच्छी अच्छी विशेज़ दी कि मैं ठीक हो जाऊँ, पापा ठीक हो जाए, मतलब इतनी ज़्यादा खुशी हुई, इतना ज़्यादा अपनापन लगा कि thank you very much guys इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए। और मेरे बहुत प्यारी प्यारी सब्सक्राइबर्स हैं, फ्रेंड्स हैं जिन्होंने मुझे बोला कि मीनाक्षी शायद आप डाइटिंग करते हो इसलिए आप इतने पतले हो। तो डियर मैं बताऊं, मैं डाइटिंग वाइटिंग बिल्कुल नहीं करती। आपको मेरे को देख के लगता है कि मुझे डाइटिंग की ज़रूरत है। एक्चुअली मुझे काफ़ी लंबे समय से ये बीमारी है, मेरी प्रेगनेंसी टाइम से है। मैं सोच रही हूँ आपके साथ ये चीज़ भी रिवील करूँ क्योंकि बहुत सारी मेरी फ्रेंड्स जो प्रेग्नेंट होने वाली हों या प्रेग्नेंट हैं या इस सिचुएशन में होंगी तो उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी कि प्रेगनेंसी में अपना ध्यान कैसे रखना है। क्योंकि मैंने प्रेगनेंसी में अपना ध्यान बिल्कुल नहीं रखा क्योंकि मैं बहुत अनाड़ी थी, मुझे बहुत सीरियस हेल्थ इश्यूज़ हो गए थे और प्रेगनेंसी मेरी बहुत बुरी गई थी। और उसी दौरान मुझे ऐसे हेल्थ इश्यूज़ हो गए थे जिनसे रिकवर करते करते आज मेरे को पाँच साल होने को आए हैं, लेकिन मैं रिकवर नहीं हो पाई हूँ। उन्हीं में से एक ये नामुराद जो बीमारी है टाइफाइड, मुझे टाइफाइड <laughs> टाइफाइड मुझे हो रखा है, जो हर साल चाहे मैं जितना मर्जी परहेज़ करूं। डाइटिंग का अगर मैं आपके साथ शेयर करूं तो फ्रेंड्स मैं डाइटिंग नहीं करती, मैं जस्ट अपनी डाइट को इसलिए कंट्रोल करके रखती हूँ क्योंकि because of typhoid हमारा जो लीवर होता है वो बहुत स्लो हो जाता है, काम करना बंद कर देता है, या बोल सकते हैं इन्फेक्शन की वजह से उस पर भारीपन रहता है। इसलिए मैं अपनी डाइट को इस तरह से रखती हूँ कि मेरे लीवर पे कोई भी असर ना हो, उस पर कोई भी हैवीनेस ना हो, उसे काम करने में ईजीनेस रहे। और डाइट तो हमें फीवर में वैसे भी ठीक ही रखनी चाहिए ताकि हमारी जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बुलिड अप हो। और मुझे नहीं लगता कि ऑयली वॉयली चीज़ें खाने से जो होते हैं हम लोग स्ट्रॉन्ग होते हैं, क्योंकि टाइफाइड एक ऐसी बीमारी है जिसमें आप दूध भी पीते हो ना तो वो भी कहते हैं बुखार को ही लगता है, आपको नहीं लगता। मतलब अगर आप कोई भी एनर्जी वाली चीज़ खाते हो तो वो आपको तो एनर्जी नहीं देती, लेकिन हाँ आपके फ़ीवर को एनर्जी ज़रूर देती है। इसलिए मुझे बहुत सोच समझ के खाना पीना पड़ता है। सो डियर्स, इस बात से तो आप सब बिल्कुल बे कहते हैं ना टेंशन मत ही लो, निश्चित रहो कि मीनाक्षी डाइटिंग करती होगी, क्योंकि मुझे भूखा तो मैं एक मिनट नहीं रह सकती बाबा, अगर मैं भूखी रह सकती तो सारे व्रत व्रत ना रखती। इसलिए ये आपका थोड़ा सा जो क्वेरी थी या मेरे लिए कंसर्न था वो मैंने आपका क्लियर कर दिया। I hope आपका क्लियर हो चुका होगा। और यहाँ पे मेरी सब्ज़ी बन गई है। और मैं आपको यहाँ पे बात बताऊँ तो ये चावल जो जस्ट मैंने एक गिलास बनाया था, लेकिन उसकी जो पीछ निकालते निकालते पंजाबी च पिच कहते हैं, I think Hindi में छाछ कहते हैं, I am not sure. निकालते निकालते मैं इतनी थक गई थी कि जो आधा गिलास भी उसकी छाछ निकलनी होगी, लेकिन मैंने चार बार पतीले को उठाया और चार बार रखा और जस्ट एक गिलास मैंने चावल बनाए थे। और आप सोच सकते हो इतने भारी नहीं थे, लेकिन मेरे में इतनी भी एनर्जी नहीं है कि मैं उनको उठा के रखती। और एंड में तो मैं थक ही गई और मैंने क्या किया और निकालना ही रहने दिया और गैस पे रख के पानी को वैसे ही सुखा लिया और चावल की ऐसी की तैसी बच गई। इतनी मेरी बुरी हालत हो चुकी थी। लेकिन ये जो वॉइस ओवर है वो मैं आज संडे को कर रही हूँ, तो आज रिलीफ है मुझे, बहुत ज़्यादा रिलीफ है। ठीक हूँ पहले से काफ़ी, बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन ठीक हूँ। अच्छे से आज मैंने खाना वाना आराम से बना लिया था और मुझे बॉडी एक उतना नहीं हो रहा है, तो मैं अपने सब्सक्राइबर के साथ ये चीज़ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर्स में मेरे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे भी हैं जो मुझे लेके इतने ज़्यादा कंसर्न में आ गए थे कि उन्होंने मुझे अपना गुस्सा भी दिखाना शुरू कर दिया। लेकिन डोंट वरी गाइस, दीदी गुस्सा नहीं हुई है। आप लोगों ने मुझे गुस्सा दिखाया, मुझे बोला कि मैं अपनी नहीं केयर करती हूँ, मैं अपने शरीर को पुश करती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे इतने बड़े हो गए हैं कि मुझसे लंबे तो हो ही गए हैं, लेकिन मुझसे ज़्यादा अक्ल भी आ गई है, समझ भी आ गई है और उन्होंने मुझे समझाना भी शुरू कर दिया है। और ये टाइम है शाम का, तकरीबन साढ़े छः बजे का। यहाँ पे मैं भिंडी की सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर रही हूँ और मैं यहाँ पे मंजी पे बैठ के कर रही हूँ। और हरित्वी के पापा को मंजे मंजियों से बहुत ज़्यादा प्यार है, क्योंकि हमारे ससुराल वाले घर में ये चीज़ें नहीं हैं। तो मैं जैसे बैठी थी तो उन्होंने फटाफट से वीडियो बना ली, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूं, उन्हें बहुत अच्छा लगा ये सब ना।
हेलो, सत श्री अकाल फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel HrithviBahal and Mumma Rocks में। और सब्जी वब्जी मैंने बना ली है। अभी मैंने बनाई है भिंडी की सब्जी। This one कढ़ाई का मेरे को ढक्कन नहीं मिल रहा था, पता नहीं मम्मी का सामान कहाँ पे है। और बाबा जी का पाठ लग गया है, हमारे पास ही गुरुद्वारा है। अभी रिलीफ तो तबीयत को कुछ नहीं मिला है, लेकिन मैं हिम्मत नहीं हारूंगी, वो जज्बा है मेरे अंदर कि मैंने हिम्मत नहीं हारनी है। हरित्वी और उसके पापा गए हैं थोड़ी सी घूमी घूमी करने, क्योंकि हरित्वी को बिना मामू के नानी हाउस में नहीं चलता है। तो तब तक मैं देखती हूँ मैं क्या करूँगी। सोच रही हूँ कुछ करूँ मन को थोड़ा सा, बट काम करने का दिल ही नहीं हो रहा है। और ग्लो मेरे फेस पे इतना क्या है ये यार, ग्लूकोज निकला हुआ। देखो पर्पल कलर का नील पेंट अच्छा है लेकिन डार्क सा है।
और ये नेक्स्ट डे है आज का संडे और आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ अपने दिल के बहुत ही करीब तस्वीरें, जिनमें से सबसे फर्स्ट ये वाली है और ये मैं हूँ, मीनू। छोटी सी अपने मम्मा के एक हाथ में मैं हूँ, दूसरे हाथ में मेरे वीरा जी हैं और ये मेरी क्यूटी पाई मम्मा जी हैं। फिंगर्स इधर उधर हो गई हैं क्योंकि वॉइस ओवर मैं बाद में कर रही हूँ। इस टाइम हरिथवी ने आतंक मचाया हुआ था तो मैं साथ साथ ही आवाज़ नहीं दे पाई। मैंने सोचा चलो बाद में वॉइस ओवर कर लूँ। और उसके बाद ये वाली पिक्चर मुझे बहुत प्यारी लगती है। उस टाइम मैं फिफ्थ स्टैंडर्ड में थी और मैंने किसी एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट लिया था और मैं ब्लॉक में से फ़र्स्ट आई थी। उसके बाद ये वाली पिक्चर मुझे बहुत प्यारी है क्योंकि इसमें मेरे मम्मी पापा बहुत स्मार्ट लग रहे थे। नेक्स्ट this one picture ये फिफ्थ स्टैंडर्ड की है और फ़र्स्ट टाइम मैंने किसी फ़ंक्शन में पार्ट लिया था, इसलिए ये पिक्चर मेरे दिल के बहुत करीब है। और I think Giddha में मैंने पार्टिसिपेट लिया था। ये थी ज्योति, मेरे साथ मेरी क्लासमेट। ये वाली गर्ल का मेरे को नाम याद नहीं है। और ये थी हमारी प्रिंसिपल मैम रेणुका शर्मा और ये सीनियर क्लास की टीचर थी। और उसके बाद ये फिर से वही पिक्चर जो है वो रिपीट हो गई। एक्चुअली ये पिक्चर मुझे दिल के इतने करीब इसलिए है क्योंकि प्राइज़ मिला था ना, तो आपको कोई प्राइज़ मिलता है इतने छोटे होते फिफ्थ स्टैंडर्ड में ब्लॉक में से फ़र्स्ट आई थी, तो उस टाइम तो इसकी इतनी कदर नहीं थी, नहीं पता था ये सर्टिफिकेट मिला था और ये कोई गजटेड ऑफिसर थे जिन्होंने हमें दिया था। लेकिन अब मुझे इसकी बहुत कदर है, बहुत याद आती है इसको देख के। और ये बहुत स्पेशल पिक्चर है, स्पेशल इसलिए है क्योंकि इसमें जो डरा हुआ छोटू सा बच्चा बैठा हुआ है वो है मेरा छोटा ब्रदर और उनके साथ हैं हमारे ताया जी, जो अब हमारे बीच में नहीं हैं। हमारे ताया जी थे जो वो गूँगे बहरे थे, ना वो बोल सकते थे ना वो सुन सकते थे, लेकिन वो जितना प्यार हमें देते थे ना उतना प्यार हमें अपने किसी और से नहीं मिला। इतने स्पेशल थे हमारे लिए ये। और ये पिक्चर मेरी फिफ्थ स्टैंडर्ड की है और आप गैस करके बताइएगा यहाँ पे मीनाक्षी कहाँ पे है। इसको मैंने इसलिए संभाल के रखा है क्योंकि इसमें मेरी लुक बिल्कुल डिफरेंट थी और ये मेरी फ़र्स्ट फेवरेट टीचर हैं। मेरी ज़िंदगी में अगर आप पूछो कि सबसे पहला मेरा फेवरेट टीचर कौन था तो ये टीचर थी। और इनका मुझे रियल नाम तो नहीं याद है क्योंकि इनको सब निकनेम से बुलाते थे, बंटी मैम बंटी मैम बोलते थे। और मेरे दिल के आज भी ये बहुत करीब हैं। उसके बाद सबसे प्यारी पिक्चर मुझे ये लगती है, ये है मेरी मम्मा ब्लैक एंड वाइट में, अडोरेबल ब्यूटी, बहुत खूबसूरत थी मेरी मम्मा, बहुत खूबसूरत। मम्मा तो सबकी खूबसूरत होती है, है ना, लेकिन यहाँ तो कुछ अलग ही लग रही थी। और ये नेक्स्ट पिक्चर है मेरी एट्थ स्टैंडर्ड की। यहाँ गोल्डन कलर की ड्रेस में मैं हूँ, साथ में वाइट कलर में मेरी बेस्ट फ्रेंड संगीता।
बेस्ट फ्रेंड हमेशा हम साथ रहे, बस शादी के बाद ही बिछड़े हैं। और ये अभी कनाडा में सेटल है और साथ में है ज्योति। संगीता और मेरा कुछ ऐसा था कि हम एक दूसरे के बिना स्कूल, कॉलेज बिल्कुल आना जाना जो है वो इमेजिन भी नहीं कर सकते थे। संगीता तो मेरे बिना आ जा सकती थी, लेकिन मैं तो उसके बिना बिल्कुल भी इमेजिन नहीं कर सकती थी। और ये कोई स्कूल में फ़ंक्शन था, तब की पिक्चर है मेरी। और ये तो बस मैं ऐसे ही थक हार के बैठ गई थी पढ़ के, वो पिक्चर है। और नेक्स्ट ये पिक्चर है हमारा टेंथ स्टैंडर्ड का गैंग। हम टेंथ स्टैंडर्ड में थे, सॉरी टेंथ में थे। और फेयरवेल पार्टी की पिक्चर है। शुरू से स्टार्ट करूँ तो लेफ़्ट साइड से परमजीत, फिर किरण ठाकुर, फिर मीनाक्षी और फिर येलो में ज्योति। ये हमारा टेंथ स्टैंडर्ड का गैंग था। हम बहुत अच्छे फ्रेंड थे और अभी भी बहुत अच्छे फ्रेंड हैं। और इस पिक्चर में कुछ खास बस यहाँ पे छोटू दिशु बैठा हुआ है और यहाँ पे है सलमान खान, जो एक समय में हमारा बहुत ज़्यादा हम इसके फ़ैन हुआ करते थे। नेक्स्ट ये पिक्चर भी मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये प्लस टू की है, बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे हम, रेणुका उसके बाद पूनम, संगीता एंड मिन्नू। बहुत अच्छी हमारी दोस्ती थी और अब तक भी हम हैं, लेकिन पूनम का नहीं पता किधर है, ईशू, मधु एंड फिर मीनू। उस टाइम पे ना ये सूट बड़े फ़ेमस थे जो मैंने डाला है ब्लैक कलर में, बंटी बबली कॉलर वाले। अभी इनमें से संगीता मेरे साथ टच में है, रेणुका शर्मा मेरे साथ टच में है, बाकी कोई टच में नहीं है। नेक्स्ट है, ये पिक्चर मुझे बहुत प्यारी लगती है क्योंकि इसमें मेरे साथ नानू नानी है। नानू को हम पिताजी बुलाते थे और नानी मम्मा को हम बुलाते थे बीबी जी। पिताजी बहुत पढ़े लिखे हुए थे, गवर्नमेंट जॉब करते थे, पटवारी थे और उन्होंने अपने बच्चों को बहुत स्पेशली अपनी बेटियों को बहुत पढ़ाया लिखाया, काबिल बनाया। नेक्स्ट ये पिक्चर मेरे दिल के करीब, I don't know why क्यों है, अच्छे से क्लियर नहीं है, लेकिन मुझे ये सूट बहुत पसंद था। ये पिक्चर मेरी है बीएड की। बीएड में कोई प्रोजेक्ट था ये, I think maths का मैंने रिप्रेजेंट किया था, सिलेंडर बनाया था और थोड़ा शाई नेचर की हुआ करती थी मैं, लेकिन फिर भी इन चीज़ों में पार्ट ले लिया करती थी। और उसके बाद ये पिक्चर है, ये है मेरे साथ मेरी मोटो मिन्नू, मेरी कज़न। और नेक्स्ट बीएड की ही ये पिक्चर्स हैं। ये हमारी जो टीचिंग प्रैक्टिस लगती है ना स्कूल्स में, ये लगी थी हमारी होशियारपुर में, गवर्नमेंट स्कूल है घंटाघर में बॉयज़ का, वहाँ पे लगी थी। और ये पिक्चर्स जो हैं वहाँ की हैं, बहुत अच्छी अच्छी स्वीट मेमोरीज़ हैं। और साल में दो बार मेरी टीपी लगी थी, वहीं पे लगी थी। और ये हूँ मैं और मेरी जान Sangeeta. Sangeeta, I am missing you while watching this pictures. This is Aarti Sharma, Vibhu Sood, BEd की है। और I think हम बॉम्बे पिकनिक स्पॉट गए हुए थे तब की ये पिक्चर है। पिक क्या बोलते हैं उसको, चिंतपूर्णी माता के गए थे। ये भी चिंतपूर्णी माता की है, लेकिन ये सेकंड टूर था हमारा, वहाँ पे हम तब एमएससी में थे। ये हमारा एमएससी मैथ्स का गैंग है। लेफ़्ट से स्टार्ट करूँ तो यादविंदर, संगीता, सुनंदा और मीनाक्षी, हम चारों जो हैं यहाँ पे भी हम चारों ही हैं, मीनाक्षी, सुनंदा, संगीता और यादविंदर। एमएससी में हमारा बहुत अच्छा बॉन्ड था एमएससी मैथ्स में। और ये भी एमएससी मैथ्स की पिक्चर है। हम I think Chintpurni की ही है ये। हम लोग घूमने चिंतपूर्णी जाते थे क्योंकि हमें पास पड़ता था, एक घंटे का सफ़र होता था तो आराम से सुबह जाओ आठ नौ बजे, शाम को चार पाँच बजे वापस आ जाओ। अच्छा जो है वो हमारा ट्रिप बन जाता था। और ये है जब मैं पढ़ाती थी, ये मैडम मीनाक्षी और ये मेरा फेवरेट बच्चा अक्षय। और इसमें मेरी पूरी फेवरेट गैंग है जो मेरे प्यारे प्यारे बच्चे मेरे फेवरेट हैं। ये है मेरी क्यूटी पाई शिवानी जो अब बहुत स्मार्ट, बहुत बड़ी चुलबुली क्यूटी पाई हो चुकी है। सारे बच्चे मेरे दिल के बहुत करीब हैं क्योंकि मम्मा पापा घर नहीं हैं तो बाकी पिक्चर्स पिक्चर्स तो मेरी बहुत ज़्यादा हैं, स्पेशली टीचिंग टाइम की बहुत ज़्यादा हैं, कॉलेज टाइम की बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मुझे मिली नहीं। और तबीयत भी ऐसी कुछ थी नहीं कि मैं खुद से खोजबीन कर सकूँ कि कहाँ पे रखी हैं। तो जो मिली वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। इन्हीं से मैंने आज थोड़ा सा अपने आप को मम्मी पापा के बिना एंटरटेन किया। उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी। Thank you for watching us.
And once again, my dear friend Kalpana, uh, lots of congratulations for completing 1k subscribers on your channel Kalpna Creative Corner. भगवान करे इसी तरह फटाफट आपके जो सब्सक्राइबर हैं वो 1M तक पहुंच जाएं। बहुत ज़्यादा मुबारकें my dear friend.